हलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर चैनल मल्टी रोज लाइफ साथियो आज हम आपको बताएंगे रात को सोने से पहले मोजे में प्यास का टुकड़ा रखकर सोने से क्या फायदे मिलते हैं साथ ही हम अपने चैनल में आपके लिए अयुर्वेदिक और घरिलू नुसके लेकर आते हैं ताकि आपका जीवन खुशहार रह सके आपसे यह भी निवेदन है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे प्लीज अभी सब्सक्राइब करें जो की पूर्णियते फ्री है सब्सक्राइब के बाद सब्सक्राइब के साथ वाले आप्शन बेल को भी प्रेस करें ताकि ऐसे मात्पूर्ण जानकारियों की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुँच सके दोस्तों ये तो हम सभी जानते हैं कि प्याज शरीर के लिए बहुत फाइदेमन्द है और ये काफी कम लोग जानते हैं कि जब इसे शरीर पर लगाया जाए तो ये शरीर में का भी नाश करती है मोजे में प्याज रखकर सोने से अंगों को स्वस्त रखा जा सकता है प्याज में मौजूद पोशक्तत खून की धमन्यों में घुसकर खून को शुद रखते हैं साकि हमारे पेरों के नीचे बहुत सी तंत्रिका होती हैं ये शरीर के अलग-अलग अंग क्योंकि ये भी हमारी जिंदीगी का एहम हिस्ता है ऐसे में इन धमनियों को एक्टिव करने का काम प्याज करती है तो चलिए आपको पताते हैं कि क्या होता है प्याज को मोजे में रखकर सोने से बैक्टीरिया और रोगाणों का नाश होता है प्याज में एंटी बैक्टीर को मोजे में रखकर सोते हैं तो आपका फून साफ हो जाएगा चोटी आथ और मुत्राशे की समस्या आज कल आम होती जा रही है प्यास का एक टुकड़ा आपको इन समस्याओं से छुटकारा दिला सकता है आपको बस इतना करना है कि प्यास के टुकड़े को मोजे में डाले औ मदद मिलती है दोस्तों यदि आपको सर्दी जुकाम और बुखार हैं तो आप मोजे में प्यास का एक टुकड़ा डालें और उसे पहन कर सो जाएं सर्दी जुकाम और बुखार में जल्द ही राहत मिलेगी साथ ही प्यास के टुकड़े को मोजे में डालकर पहन कर सोने से एडियों से छुटकारा मिलता है एडियां कोमल बनती है तो दोस्तों ये हमने आपको बताया प्यास के टुकड़े को मोजे में टाल कर फिर उसे पहन कर सोने से होने वाले स्वास्ते वर्दग वह और शदियव फायदे हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपके लिए लाब दायक होगी ऐसी ही जानकारियां हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा और तक शेयर करें ताकि इसी मात्कून जानकारियां आपके द्वारा और साथियों तक भी पहुचती रहे और उनको भी इनका लाब मिलता रहे बाई टेक केर बी हैपी धन्यवाद